Hello, my dear students. Today we are studying our history's first chapter, Source of Studying the Past for class 6. It means past को पढ़ने के साधन, यानी जो आपके चैप्टर का नेम है, अगर इसका मतलब निकाला जाए तो मतलब होता है कि पास्ट को पढ़ने के क्या-क्या साधन होते हैं, कैसे हमको अपने history के बारे में पता चलती है बातें, matters. As we know that systematic study of past events is called history. Simple शब्दों में हम कह सकते हैं कि जो भूतकाल की इवेंट्स हैं, घटनाएँ हैं, जिनको हम, जिनके कालक्रम के अनुसार जिनको हम पढ़ते हैं, उसे हम history कहते हैं। Dear students, you know that history शब्द यूनानी भाषा के स्तेरिया शब्द से बना है। बेटा, जैसे आपको पता होगा या नहीं पता होगा तो मैं एक थोड़ा सा आपको इस बारे में बताना चाहूँगी कि जो history वर्ड है वो यूनानी के स्तेरिया शब्द से बना है, जिसका मतलब होता है खोज, अनुसंधान, अन्वेषण या सूचना। इन अदर वर्ड्स हम ये भी कह सकते हैं कि इसे शोध से प्राप्त ज्ञान भी कहा जा सकता है। सो माय डियर स्टूडेंट्स, आपको पता है कि यूनानी इतिहासकार हेरोडोटस ने सबसे पहले इस वर्ड यानी history वर्ड का यूज़ किया था, इसलिए इन्हें फादर ऑफ history भी कहा जाता है। Now we come to the point. History may be defined as a careful and systematic study of past events on the basis of available material, remains and records. History, जैसा मैंने भी आपको ऊपर बताया कि कालक्रम के अनुसार भूतकाल की घटनाओं, जो हमारे अवशेष हैं, जो हमारे रिकॉर्ड्स हैं, उनका अध्ययन करना history कहलाता है। यानी इतिहास सामाजिक विज्ञान की वह शाखा है जिसके तहत अतीत काल की घटनाओं या उससे संबंधित वस्तुओं को कालक्रम के अनुसार अध्ययन किया जाता है। A person who carries out such studies and records the finding is called a historian. एक व्यक्ति जो पास्ट के रिकॉर्ड्स और घटनाओं का अध्ययन करता है, हिस्टोरियन, इतिहासकार कहलाता है। बेटा, जैसे आप जानते हो, अभी तो मैंने आपसे बताया कि व्हाट इज़ history, history है क्या, मतलब अब हम history पढ़ रहे हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि history है क्या जिसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। आपके मन में भी ये क्वेश्चन उठता होगा या ये क्वेश्चन उठना भी लाजिम है कि history है क्या।
History answer questions like how did the man live in earlier times. History हमें उन क्वेश्चंस के आंसर देता है जैसे कि पहले के समय में मानव कैसे रहता था, मतलब जैसे अभी आप रहते हो ऐसे तो पहले नहीं रहते होंगे। जितनी, अ, इम्प्रूवमेंट अब आपके अंदर है, ये इम्प्रूवमेंट पहले तो नहीं रहती होगी। पहले म-, मानव कैसा रहता था, क्लॉथ्स कैसे पहनता था, फूड कैसे, अ, गेन करता था, क्या कच्चा मांस खाता था, क्या खाता था, इन सब चीज़ों का पता हमें history से चलता है। Why did war takes place, या युद्ध क्यों हुए, किस रीज़न से हुए। Why do we customs and language, why do we have so many different kinds of people, customer, customs and languages. और जो हमारे बीच इतने जो हम लोग हैं, इतने रीति रिवाज और इतनी भाषाएँ, उम, जो हैं उनमें इतना डिफरेंसेस क्यों हैं। The answer to such questions are found in the remains and records left behind by our ancestors. तो इन क्वेश्चंस का जो आंसर है वो हमें या तो अवशेषों से प्राप्त होता है या उन रिकॉर्ड्स से मिलता है जो हमारे पूर्वज हमारे लिए छोड़ गए हैं, उसी से हम history का अध्ययन करते हैं। History essentially signifies the period of time for which written records are available. History अनिवार्य रूप से उस समय की अवधि को दर्शाता है जिसके लिए लिखित अभिलेख रिकॉर्ड उपलब्ध हैं, अवेलेबल हैं। By studying history we can know the precise dots, dates of events and took place millennia ago. इतिहास का अध्ययन करके हम उन घटनाओं को की सही तारीख जान सकते हैं जो सदियों पहले हुई थी, क्योंकि हमारे सामने तो वो हुई चीज़, मतलब हम तो उनके बारे में जानते नहीं, उनके बारे में हमें कैसे पता चलता है? history से। history के जो रिकॉर्ड्स हैं, जो अभिलेख हैं, उनके ज़रिए ही हम अपने पास्ट को जान सकते हैं। यहाँ एक चीज़ मैं आपसे थोड़ा सा शेयर करना चाहूँगी। सी एक वर्ड है C. Sometimes you may find the letter C right in front of a date, like that C 304 BCE. BCE means birth of King Ashoka. यानी the this C is the Latin word circa. ये जो सी आप राइट देखते हो लिखा हुआ, ये लैटिन वर्ड सिरका का संक्षिप्त रूप है, शॉर्ट है। इट मीन्स अबाउट और अप्रॉक्सीमेटली। इसका मतलब होता है कि या तो उसके मतलब लगभग या नियर अबाउट, जैसे कि हमको जो चीज़ कंफर्म नहीं हो-, होती उसके बारे में हम ये चीज़ राइट करते हैं कि मे बी, शायद करके। For any events if the exact date can not be ascertained then C is used to denote the approximate date. तो जिस घटना का या जिस कालक्रम का हमको सही डेट नहीं पता होती या जिसके बारे में हम एकदम कंफर्म नहीं होते हैं, वहाँ सी का यूज़ किया जाता है अप्रॉक्सीमेट डेट के लिए कि शायद इस समय से या लगभग इस समय। इम्पॉर्टेंस ऑफ studying history. तो अब हम ये जानेंगे कि history हमारे लिए क्या इम्पोर्टेंस रखती है, क्यों इम्पोर्टेंस है हमारे लिए history. जैसे जो भी चीज़ आप रीड करते हो या जो चीज़ आप करते हो, आप उसको देखते हो कि ये हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। तो वैसे ही अब हम बताएंगे आपको कि history आपके लिए क्यों ज़रूरी है, इसकी क्या इम्पोर्टेंस है आपके लिए। We learn history for many reasons. बहुत से रीजंस के लिए हम history पढ़ते हैं। First, history tells us how people of other times acted and thought. History हमें बताती है कि पहले के टाइम में लोग कैसे कार्य करते थे, क्या सोचते थे, कैसे रहते थे, उनकी लिविंग थिंग्स क्या थीं। How did they fulfil their basic needs, और वो अपनी बेसिक नीड्स को कैसे फुलफिल करते थे, अपनी ज़रूरतों को कैसे पूरा करते थे। क्योंकि तब के टाइम में ऐसा तो नहीं था ना कि हर चीज़, जैसे अब आपको है खाना बनाना है तो आपके पास गैस भी है, आपके पास फूड भी है, आपके पास जो है वो अनाज भी है, लेकिन पहले तो ऐसा नहीं था। उन लोगों को हर चीज़ ढूंढनी पड़ती थी, समझनी पड़ती थी कि इसको करें क्या, और हर चीज़ के लिए उनको एक मतलब एक्ट करना पड़ता था कि ये चीज़ ऐसे करें हम तो हमको ये मिलेगा। ये भी उनको पहले से कंफर्म, अभी तो आपको ये कंफर्म है ना कि ये चीज़ हम अगर ऐसे करेंगे, अगर दूध और ये चाय पत्ती और चीनी डालेंगे तो शायद हमको चाय मिल जाएगी बन के। पर उनको ये चीज़ भी नहीं क्लियर थी कि किसमें क्या चीज़ मिलाएंगे या क्या चीज़ किससे मिक्स करें या क्या बनाएं तो हम उसको अपना फूड बना सकते हैं। तो ये history हमको बताती है कि हमारी बेसिक नीड्स जो हैं वो लोग मतलब कैसे वो लोग अपनी बेसिक नीड्स को फुलफिल करते थे। Second, history educates us, we can learn from mistakes made by people in the past. History हमें सिखाती है कि जो पास्ट टाइम में जो पीपल्स ने मिस्टेक की, क्या मिस्टेक्स की उन्होंने, वो मिस्टेक्स फ्यूचर टाइम में हम ना करें, यानी उन गलतियों से हम सीख लें, उन गलतियों को हम सुधार लें। It thus helps us make better decision in the present and for the future. और उनकी वो गलतियों से हमको सीख मिलती है कि हम जो है वो उनसे बेहतर डिसीजन लें, उनसे बेहतर एक्ट करें और अपने प्रेजेंट और फ्यूचर को अच्छा करें। मतलब वो मिस्टेक्स हमसे दोबारा ना हो जो पहले आदि मानव ने की थी, पहले के लोगों ने की थी। Third, history helps us to know about our country's rich heritage.
History हमें ये भी मदद करती है जानने में रिच हेरिटेज, यानी कि हमारे देश की विरासत, जो हमारे देश की विरासत है उसके बारे में हमको बताती है। So that we can develop a feeling of patriotism, ताकि हम हमारे दिलों में क्या है देशभक्ति की भावना, अ, बढ़ सके, जागृत हो सके। क्योंकि history से हमें पता चलता है हमारे पास्ट के बारे में कि तभी आप जानते हैं उसमें कि आपके जो हैं वो ग्रेट लीडर्स कौन-कौन से थे, उन्होंने क्या सेक्रीफाइसेस किए, उन्होंने कौन-कौन से एक्ट किए, उन्होंने आपकी कंट्री को कैसे इंडिपेंडेंट किया। ये सब चीज़ें हमको क्या history से पता चलती है, क्योंकि हमारे सामने ये सब चीज़ें नहीं हुई हैं, इन सब चीज़ों को हमें history से ही पता चला है। तो एक तरीके से ये जो है वो हमारी हेरिटेज को जो है वो डेवलप करती है, हमारी हेरिटेज के बारे में बताती है और हमारी पैट्रिज्म को डेवलप करती है। Fourth, history tells us about the achievements and failures of the people of the past. History हमें ये भी बताती है कि पास्ट टाइम में, अ, पीपल्स ने क्या-क्या चीज़ें अचीव की और कैसे वो किन-किन, अ, उसमें फेलियर हुए, सफल नहीं हो पाए। जैसे, अ, पहिए का आविष्कार है, आग का आविष्कार है, है तो ये पास्ट टाइम की ही देन, लेकिन आज इम्प्रूव होते होते इतना इम्प्रूव हो गया है कि वो, अ, डेवलप हो चुका है अच्छे तरीके से। लेकिन पास्ट टाइम में शुरुआत जो है इसे आदिमानव ने ही की थी, जिसको कि हमने इस टाइम में अब उसको डेवलप कर लिया है, क्योंकि उन गलतियों को, उन गलतियों से हमने सीखा और सीख के उसको, अ, इम्प्रूव कर लिया। आज कंडीशन ये है कि उन चीज़ों से नए-नए जो है इन्वेंशंस हो रहे हैं, आविष्कार हो रहे हैं। लेकिन अगर वो पास्ट की चीज़ें हमें नहीं पता होती, उनके फेलियर अचीवमेंट्स हमको इसके बारे में नहीं पता होता, तो शायद आज हमारे लिए ये सब करना मुश्किल हो जाता। So that we can got inspiration from their achievements and we get rid of causes which were responsible for their failures. तो उन चीज़ों से सीख लेके वो हमको प्रेरणा देती हैं ताकि हम अपने अचीवमेंट्स को और अच्छा कर सकें और गेट रिड और उन गलतियों से छुटकारा पा सकें जो उनके फेलियर के लिए रिस्पॉन्सिबल थे, यानी वो गलतियां हम फिर से फ्यूचर में ना करें। Next, historical periods. Usually we divided history into three periods, though the time frame of these periods may differ from country to country. अब हम बात करते हैं इतिहास की अवधियों के बारे में। आमतौर पर हम इतिहास को तीन अवधियों में यानी थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। हाँ, ये हो सकता है कि इन जो ये डिवाइडेशन है कि समय सीमा जो है वो हर कंट्री में अलग-अलग हो सकती है।
In India, जैसे भारत में, the time frame of these periods is as follow. Bharat में ये अवधियाँ निम्नलिखित तरीके से हैं, तीन टाइप्स में, थ्री टाइप्स में डिवाइड हैं। फर्स्ट एशियन पीरियड यानी प्राचीन काल। It started from early man's and continue till the beginning of eighth century C E, यानी ये आदिमानव के टाइम से शुरू होती है और एट सेंचुरी तक इसका जो है अवधिकाल माना गया है। सी ई का मतलब है common era and B C E before common era. Second, medieval period, the period from the beginning of eighth century C E up to eighteenth century C E considered as the medieval period. जो आपका मध्यकाल है ये एट्थ सेंचुरी से स्टार्ट होके एटीन सेंचुरी तक चलता है। इस एट्थ से लेके एटीन सेंचुरी तक का जो टाइम है वो आपका मध्यकाल मेडिवल पीरियड माना गया है। And the third modern period, आधुनिक काल। The period the period from the beginning of the eighteenth century is considered as the modern period, यानी एटीन सेंचुरी से अब तक का जो काल है वो आपका मॉडर्न पीरियड है, यानी आधुनिक काल है। सो डियर स्टूडेंट्स, ये एक्सप्लेनेशन हाफ चैप्टर का है। नेक्स्ट हाफ चैप्टर का एक्सप्लेनेशन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगी। So please watch and read it. Thank you.